सब्सक्राइब करें हमारे चानल को और साथ में दबाए इस घंटे को हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबसे एक है जसीडी रेलवे जक्षन संथाल परगना का सबसे बड़ा और व्यस्त रेलवे स्टेशन कहलाता है जसीडी जक्षन रेल्बे नेटबक के बाधियम से भारत के जयादा तर सहरों के साथ अच्छी तरह जुडा हुआ है जसीडी रेल्बे जक्षन का कोड J-S-M-E है जसीडी रेल्बे जक्षन एक रेल्बे स्टेशन के अंतरगत आता है इस रूट से चलने वाली जादतर रेल गाडियों का इस स्टेशन पर इस्टोपेज होता है जसीडी रेलवे स्टेशन जहारखंड का एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जो 145 वर्सों के अधिक समय से यातरियों के लिए सर्विस परदान कर रही है जसीडी रेलवे जक्षन को जहारखंड का परवेश दुआर भी कहा जाता है वैसे जसीडी रेलवे जक्षन को साल 1868 में यातरियों के लिए खोला गया था जिस समय हावडा को दिल्ली रेल लाइन से जोड़ा जा रहा था उस वक्त जसीरी रेलवे जक्सन का गठन किया गया था हावडा से दिल्ली रेल लाइन को साल 1866 में खोला गया था जिसकी दूरी लगभग 532 किलो मीटर है जसीरी से दुमका और दुमका से रामपूर हट रेल लाइन को साल 2011 में खोला गया था जिसकी दूरी लगभग 135 किलो मीटर है इस 135 किलो मीटर के बीच की दूरी में 16 रेलवे स्टेशन आते है इलक्टिफाई की बात करें तो जा सीडी रेलवे जक्सन को साल 1996 से साल 1997 के दवरान इलक्टिफाई किया गया था हावडा से दिल्ली रेल लाइन को साल 1960 और साल 1971 के दवरान इलक्टिफाई किया गया था जा सीडी रेलवे जक्सन भार्दिय रेलवे के इस्टन रेलवे जोन के आसन सोल रेलवे डिविजन के अंतरगत आता है साल 1925 में जसीडी रेलबे जक्षन को आसन सोल रेलबे डिविजन का हिसा बनाया गया था जसीडी रेलबे जक्षन की उचाई समुद्र तल से 271 मीटर तकरीवन 889 फूट के करीब है जसीडी रेलबे जक्षन में टोटल 6 पिलेटफॉर्म और 8 पत्रिया सामिल है इस स्टेशन से रोजाना तकरीवन 50,000 से ज़्यादा यात्री सफर करते हैं और लगभग 160 रेल गाड़ियों से ज़्यादा इस स्टेशन के माध्यम से सुरू होती है समाप्त होती है और गुजरती है जसीडी रेलबे जक्षन में यात्रियों के लिए हर तरह की सुविधाय उपलब्द ह जैसे की गाड़ी खरी कड़े के लिए पार्किंग, यात्रियों के लिए वैटिंग रूम, रिजर्वेशन कॉंटर, साटाहारी और मासाहारी भोजन, टी इस्टोल और पुस्तक की इस्टोल जैसी सुविधाय इस स्टेशन पर उपलब्द है जसीडी रेलबे जक्षन हाव करके जरूर बताएं, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करे, चैनल को सब्क्राइब करे और अपने दोस्तों और इसितारों के साथ सेर करना ना भूले, वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद